तो आप लोग जानते हैं कि करवा चौत आ गया है तो घर में सब के साथ सफाई चल लिए तो वही बस थोड़ा सा काम में विजी हूँ आज तो आएए मैं अपने ब्लॉग में आपको दिखाती हूँ कि मैं अपने छट की सफाई करने जा रही हूँ जोस्तो अब करवा चौत के बहुत कम दिन बचे हैं तो इसलिए मैंने अपनी चट की जो है क्लीनिंग करने के लिए जो है ये पहले तो मैं ये गंले जो आप देख सकते हैं ठीक है और पहले मैं साब सफाई के लिए पहले मैं इन गमलों को आप देख सकते हैं, कई सारे गमले हैं, ठीक है, ये देखिए, आप देख सकते हैं, ये मनी प्लांट का पौधा है, जो मतलब इसमें अर्जिस्ट नहीं हो पा रहा है, सही से इसलिए ये जो है चल नहीं पा रहा है, मैं उसे इसमें अर्जिस्ट करूँगी और ये तुलसी का पेड़ है और ये आप देख सकते हैं ये मनी प्लांट का पेड़ है ये जो है चलानी दोस्तो ठीक है इसको मैं चाहूंगी कि ये चले क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा अगर पेड़ खराब होते तो मुझे बहु को सबको हारा भरा करती रहूं आप देख सकते ही कितने सारे पौधे हैं है कि इस अरे पौधे हैं इन सबको जो इस मतलब थोड़ा सा इन में इंप्रूमेंट की जरूरत है है ना और बाकी जो है मुझे साप सफाई भी करनी थी तो मैंने सोचा कि इससे प्छम होका नहीं मि लेगा क्योंकि साथ में दीपा वाली भी है दोस्तों तो उसकी भी साप सफाई करनी है तो यह सारा काम जो है मैंने सोचा मैं आज ही फिनिस कर देती हूं और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी मिट्टी है और यह मिट्टी जो हम गंलों में डालते है ना पहले आप यह वीडियो यह पसंद आई होगी यह मैंने इस्पेशली आप लोगों के लिए बनाई थी और इस समय थोड़ा सा दोस्तों काम चला है ना घर पे करवा चौद भी आ रहा है और इधर दीपा वाली भी है तो जो है मैंने यह सारी चीज़े जो है मैंने घर में ही कूटी हुए ह आप देख सकते हैं मैंने कितना बारी कर दिया इनको ठीक है आपको भी ऐसी अगर मिट्टी आप यूज़ कर रहे हो तो अच्छे से आप जो इसको मतलब अच्छे से पहले जो है वो कर सकते हैं ठीक है उनके चोटी चोटी टुकडे कर लीजिए महीन हो जाएगी उसके आप अपने गमलों में डालिए आप यकीन नहीं मानेंगे बहुत अच्छी ग्रोध होती है ठीक है और दोस्तों मैं उम्मीद करती हूं कि आपको यह मेरा ब्लॉग बहुत पसंद आया होगा ठीक है ऐसे ही धेड़ सारा प्यार मुझे देते रहेगा दोस्तों और आपको कर देवा चौत की और दीपा वाली की धेड़ सारी बदायू थैंक यू सो मच